Hello experience, welcome to my YouTube channel So, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे 5-year plans की summary देखिए, टोटल 12 5-year plans हैं 5-year plans का मतलब है कि अगले 5 सालों के लिए हर एक department के लिए कुछ amount, कुछ fund allocate करना ताकि वो department उस fund का अच्छे से use करके development ला सके देश का विकास हो सके, बस देश का विकास करना economic level पे उसे हम 5-year plan का गोल समझ सकते हैं ठीक है, चाहे वो education department है, चाहे वो health department है चाहे वो industries है, चाहे वो जो भी sector है तो 5-year plans हमने समझ लिया क्या है टोटल 12 5-year plans हैं, 1951 से start होते हैं, 2017 तक है तो देखे, सारे के सारे plans में आपको already elaborate करके बढ़ा चुकी हूँ, आज हमें क्या करना है one and only summary discuss करने है, जो भी important points है वो discuss करने है, और मैं आज की वीडियो में आपको समझाऊंगी कुछ भी नहीं, जो important points है बस वो बताऊंगे कि ऐसा ऐसा है, यहां यहां से question आता है तो आप, अगर आपने सारे के सारे जो five-year plans है उनकी वीडियो से notes भी नहीं बनाए है तो भी अगर आप यह notes बना ले देना, तो भी बहुत अच्छा हो जाए है, क्योंकि जो starting वाले plans है इन में से questions बनते हैं, लास्ट वाले में तो फिर सब common ही है लास्ट वाले में जो भी रहेगा, मैं आपको बता दूँगी तो सबसे पहले तो आप से request रहेगी paper pen उठाएं और अपने notes बनाने start कर दें, right सबसे पहले आता है first five-year plan कब से कब तक था, 1951 से 1956 तक था, एक तो time period आपको पूरा-पूरा याद होना चाहिए, ठीक है अब जब first five-year plan आया, उसी time से हमारी economic level पे development स्टार्ट हुई थी, ठीक है PM कौन थे इस time पे, PM थे पंडित जौहला नहरू जी, right केर राज, economist थी, economist थी, इस time पे, इनका idea था, कि इस तरह से कुछ करना है, ठीक है Harad-Domar model, इस जो first five-year plan है, इसे Harad-Domar model के नाम से भी जाना जाता है focus था agriculture पे, अब देखे हमारा जो देश है, एक agricultural economy था उस time पे, उस time पे क्या भी भी agriculture sector ही जादा है मतलब, जादा था लोग अभी भी agriculture sector में कारे रहते हैं, लेकिन हमें उतना output नहीं मिलती agriculture से, है न पिर चलिए, वो बात की बात है, वो हम फिर कभी discuss करेंगे, कि हमारी economy आज की डेट में कैसी है but उस time पे focus है agriculture में, first five-year plan में and it was a successful plan, right second आता है, second five-year plan कब से कब तक था, 1956 से 1951 तक था, PC महरा नोबिस जो थे, इन्होंने draft किया था इसका, तो इसे PC महरा नोबिस model के नाम से भी जाना जाता है, rapid industrialization industrialization जो है, उस पे focus किया गया, heavy industry setup की गई, industries जो है, अब हम क्या कर रहे थे, agricultural economy से, industrial economy की तरफ shift कर रहे थे, ठीक है, तो rapid industrialization आई, it was moderately successful, एक हम कहें कि simple pace पर ही successful होते होते रह गया, successful था नहीं, आपके simple अगर सिधी भाशा में कहें successful था या fail था, तो it was a complete failure, क्योंकि यह पूरा नहीं हो पाए, success तक नहीं पहुंच पाए, थोड़े से points का फरक रह गया था, बट वही है, शब्दों का खेल जब आप exam में लिखते हैं, तो you can write कि it was moderately successful plan, time period 1956 से नहीं सो इकास रहता है, ठीक है, अब हमने दो पढ़ लिए, अब हम तीसरा और चौथा पढ़ेंगे, ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूंगी, कि देखिए, यहां पर आप देख रहे होंगे, get girl formula, अब मेरी जो book है, उसमें 4th 5-year plan को कहा गया, कि get girl formula था, लेकिन कुछ मैंने comments लेखिए, कि मैं थर्ड वाला get girl formula था, मैंने google भी किया, तो वहां भी 3rd आ रहा है, ठीक है, तो आपने यह चीज़ चेक कर लेनी है, यह यहां पर star लगा कि किसमे था क्योंकि थोड़ा सा काम तो आपको भी करना पड़ेगा मैं आपके पास नोट्स उस तरह से प्रोवाइड करवाती है जिस तरह से मेरी बुक्स में है न पर आपको पते हिए हर एक बुक का थोड़ा बहुत अलग हो ही जाता है तो टेंशन हो कि अगर ऐसा कोई बा फिर हमने कहा कि वो फेल हो गया तो उसके बाद हमारे जो ये ड्राफ्टर थे जो ड्राफ्ट कर थे सारा फाइड को प्लैन बनाते थे उनको ये चीज़ रियलाइज हुई कि नहीं हमें जो है हमारा देश एग्रिकल्चर बेस्ट है तो एग्रिकल्चर पर ही फोकस करना मतलब कि जो भी भारत के लोगों को चाहिए वो यहीं पर प्रोड्यूस करवाना बाहर से चाहिए इंपोर्ट हो ये ना हो हमें फरक नहीं पढ़ना चाहिए ठीक है लेकिन ऐसा ली कि इंपोर्ट बन करना इंपोर्ट आएगा तो हमें कॉंपेटिशन मिलेगा यहां पर इनके टाइम पिरिट के बाद करें तो 1961 से 1966 तक का इनका टाइम पिरिट था अब देखिए थर्ड फाइव प्लान है लेकिन थर्ड फाइव प्लान के बाद हमारे हॉलिडे प्लान साते है डिरेक्ट फॉर्थ फाइव प्लान नहीं आता है हॉलिडे प्लान साते हॉलिडे प कहा जाते है क्यों आये कैसे आये क्या था वो सब पूछ दिखिए इस ताइम पे वार चल रही थी है आपको पता हुगा नाइटी सिट्टू में वार हुई थी तो इंडोचाइना वार तो उस ताइम पे क्या हुआ था कि फंड्स की कमी हो गई थी और हमें 5-year plans के लिए तो फंड्स ची अगले 5 साल के लिए फंड्स पहले देने पड़ेंगे लग लग डिपार्टमेंट को तो फंड्स की कमी थी तो annual plans लाए गए ठीक है अब इसी ताइम पे थोड़ सा अगर आपको ध्यान हुआ अगर आपको ध्य आपने चेक करना है गलत नहीं लिखना है जो आपको सही लगए आपने वो लिखना है अपनी book में देखना है ठीक है focus जो है वो रहा growth with stability growth करनी है बट अपनी economy को stable बना के रगना है इस time पे एक nuclear test हुआ था जिसे smiling buddha के नाम से जाना चाता है वो खरन गुजरात में हुआ था 14 banks were nationalized ये बहुत important है fourth five year plan में क्या हुआ था 14 banks को nationalize किया गया था and it was a complete failure successful नहीं हो पाय था complete failure था plus time period की बात करें तो 1969 से 1974 ये जो है इसका time period था अब हमने चार तक पढ़ लिए next page पे हम आगे की तरफ चलते हैं बट एक चीज़ आपको फिर से request करना चाहूंगे कि please notes जरूर बनाए notes बहुत जरूरी होते हैं बिना notes के आपके study जो है वो अधूरी ही रह जाती है हम चीज़ें भूल जाते हैं ठीक है तो आप मुझे comment section में भी ये चीज़ जरूर बताएं कि आपने notes बनाए हैं या नहीं बनाए हैं ठीक है अब चली ज़्यादा time ना waste करते हुए चलते हैं next page के तरफ next जो है वो है हमारा fifth five year plan ठीक है तो इसको पढ़ने से पहले आपको ये चीज़ बताना चाहूंगी कि अगर अब आप चाहें तो मेरे handwritten notes को purchase भी कर सकते हैं पर्चेस करने के लिए आपको क्या करना है description box में मैंने एक link दिया है right सबसे पहले description box में चाहिए link पे क्ले कीजिए आप directly मेरे साथ contact में आ जाएंगे वहां पर जो कि आपकी pricing related queries है या कोई भी query है वो solve कर दी जाहेंगी इसके answer दे दी जाएंगे प्लस आपको right now सिफ चार subjects के notes मिलेंगे Indian geography, Indian polity, medieval India and national movement इसके अलावा कोई भी और notes handwritten नहीं मिलेंगे तो please इसके अलावा ना पूछूँ कि मैं देखा बहुत सारे messages तो ऐसे होते हैं मैं हमें सिर्फ economics चीए मैं हमें सिर्फ word geography चीए अरे वो subjects तो हम पढ़ा रहे हैं अभी कैसे मिलेगा अब देखे हैं हम सिर्फ planning कर रहे हैं इसमें five year plans कर रहे हैं तो five year plans हमारे hardly 4-5 topics हुए इसमें कितने topics अभी हमें बचते हैं अभी topics complete नहीं हुए हैं बड जैसे ही हुए हैं मैं आपको YouTube पे पोस्ट कर दूँगी अप्डेट कर दूँगी फिलहाल जो मैंने आपको बता है सिर्फ चार्स प्रिक्स के notes आपको मिलेंगे मतलब जो लोगों की कम से कम आवशकता होती हैं उनको भी पूरा करने के लिए प्रोग्राम आया इसको बनाया था DP धरने यह जो पूरा को पूरा प्लान था सी सुब्रामन्यम का था इस ताम पर 20 पूराम आया TPP भी इसे कहते हैं क्या चीज़ था वो मैं नेक्स्ट तीन-चार वीडियो के अंडर यह आ जाएगा क्या चीज़ था हलका सापको अंडरस्टेंडिंग के लिए अपनेक्स्ट नोटी स्कीम से 1980 तक कॉल्ड ऐस पीरिड ओफ इंस्टेबिलिटी इंस्टेबल था इस टाम पर पीरिए ठीक है एक स्टेबिलिटी कहते हैं कि स्टेबल है एकॉनमी वैसे नहीं थी एकॉनमी में कभी एकदम सक्सेस्फुल हो रहा था प्लैन एकदम डाउनफॉल हो के फेलियर हो जाए थ जन्ता पार्टी इंट्रड्यूस जन्ता पार्टी जिस टाइम पर आई थी उन्होंने इंट्रड्यूस किया था रॉलिंग प्लैन 1970-1980 तक यह भी ऐसे आये थे ठीक है आई आई डीपी आये उन्हें असी में कॉंग्रेस आई उसके बद कॉंग्रेस ने से रिजेक्ट कर द जो टेक्स है वो रिड्यूस कर दिए ठीक है जो डूटी लगाते हैं एकसाइस दूटी वो रिड्यूस कर दिए इस से क्या हुआ व्यापार थोड़ा खुला हो गया था फैमिली प्लैनिंग पर फोकस किया गया पॉपलेशन बढ़ने लग गई थी ठीक है लोगों को अंड पढ़ने जोहादाल नहरुजी का जो समाजवाद था, जो कहते हैं, सोशलिजम, उसको एंडिंग मानी जाती है, टाइम पीरिड देखें, तो 1980-1985 तक का इसका टाइम पीरिड था, अब देखें, हमने 5th और 6th पढ़ा और यह जाना कि इसके बीच में 6th, sorry, rolling plan आया था, 5th और 6th के बीच में, right, अब हम जानेंगे 7th 5-year plan के बारे में, 7th और 8th के बीच में कुछ आया था, ठीक है, तो वो भी हम दिखेंगे, सबसे पहले 7th 5-year plan के टाइम में, प्राइम मिनिस्टर कौन थी, राजीव गांधी जी थे, theme क्या था, food, work and productivity, food पे focus करने लोगों को खाना अ बार, 2000, 2000 तक हम 8-今年 होने भी पूरतरा सी, हमें किसी और economy के है, वह हमें है, किसी की help की ज़रवत नहीं होनी चीआ, implement आइसा नहीं है, अब तक देख लीजी हमारे टेश पे कितना लोगों है, IMF का है, World Bank का है ADB का है और backstory of time period के बारे, 7th 5-year plan के तो 1985 से 1990, यह time period ठीक है, next चलते हैं, annual plans की तरफ, तीन और चार के बीच में holiday plan आया था, पांच और छे के बीच में rolling plan आया था, 7 और 8 के बीच में annual plan आया था, ऐसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है, बस यह तीन ही थे, जो extra ही थे, बाकि कहीं आपको आगे नहीं मिलेगा, So, हम बाप करेंगे, annual plans की, annual plans आया, 1990-1992, यानि, एक था, 1990-1991, एक था, 1991-1992, इस टाइम पिया था, economic instability, वही उपर वाली problem थी, rolling plan वाली, stability नहीं हो पा रहे थे, हमारी अर्थ रवस्ता में, तो इसलिए, LPG reforms आया थे, बाप कहेंगे, मैं LPG reforms थे, 1998-1999 में आया थे, तो देखे एकदम कोई चीज नहीं आती है, time लगता है उसको आने में, तो 1990-1990 में इस चीज स्टार्ट होगे थे, आनी reforms, ठीके, जिस टाइम पर ये आया थे, PM थे, नार सिमहार आओ, LPG reforms अब क्या है, liquidization, sorry, it's liberalization, privatization and globalization, LPG को हम वो भी कहते हैं, LPG gas, liquefied petroleum gas, तो महां से मुझे द्या ठीक है, मतलब, यही करना है, फिद बाकि सोड़े बाद plan है, थोड़े time लगेगा, but next, जो हमारा chapter है, वो यही है, ठीक है, अब annual plans हो गए, उसके बाद आया हमारा 8th 5-year plan, जो की था modernization of industries, industries में modernization लाना है, industries set up हो गई है, technology आगे, सब कुछ हो गए, थोड़े modern करना है उनको, पुराना style हम यूज कर रहे थे, थोड़ा modern करना है, ठीक है, now India, India बना member WTO, World Trade Organization का कब, 1995, 1st January को, इस time पे आई थी PM, रोजगार योजना, it was a successful plan, और इसमें क्या था, involvement of 25 और नगरपालिकाज in administration, प्रशासन में, पंचायतों और नगरपालिकाओं की involvement लानी है, ठीक है, प्र प्रशासन में, और इर्थ 5-Way Plan का time period क्या था, 1992-1997 तक, ठीक है, तो 8 तेक हमने 5-Way Plans पढ़ लिए, सबसे ज़्यादा important यहीं तक है, अब जो आगे वाले 4 हैं, उनमें एक एक दो-दो चीज़े हैं, जो पढ़ने वाली है, और ज्यादा कुछ नहीं है, ठीक है, तो एक और बताने चाहूंगे, आप लोग हमेशे कहते हैं, कि मैम, आप इंस्टेग्राम पे अकाउंट बनाईए, ताकि हम आपसे directly contact कर पाएं, तो मैंने इंस्टेग्राम पे अकाउंट बना दिया है, उसका link भी description box में दे दिया है, आपको just उस link पे click करना है, और directly आप मुझे follow क बढ़ सकते हैं, इस्टेग्राम पे, and yes, please मुझे follow करें, because आप लोगों की demand पे मैंने account बनाया है, तो चलिए, ये भी हमारा page होगा complete, अब चलते हैं, हम next page की तरफ, जिसमें हम पढ़ेंगे last के बचे हुए 4 5-year plans, and हमारा video हो जाएगा summary वाला complete, right, next हमें बढ़ना है 9th 5-year plan के बारे में, right, तो time period सबसे पहली पता होना चाहिए, 1997 से 2002, 1997 से 2002, और 1997 में क्या चीज़ हुई थी, देखिए, 1947 में हमें independence मिली थी, चीक है, तो total 50 years since independence, 1990 में हमें total 50 साल हो गए थे, आजाद हुए हुए, चीक है, प्राइम मिनिस्टर कौन थे इस टाइम पे, अटल बिहारी बाच पे, जी, एम क्या था, यह important है, to achieve complete elimination of poverty, गरीबी को पूरी तरह से हटाना है, यह aim था, देखिए, गरीबी को तो आप भार से नहीं हटा सकते हैं, reasons भी हम जब poverty पढ़ेंगे, तो हम discuss करेंगे, बट यह कैसी चीज़ है, जिसे हम पूरी तरह से एक poverty होगई, एक unemployment एक चीज़ आते हैं, नवा, दसवा, ग्यार्वा, बार्वा, टोटल जो चार के चार प्लैन है, चारों failure है, ठीक है, तो इसमें जो important points है, वही लिखी है, question आ सकते हैं, कि जिसनाएं पे अटल बिहारी वाजपे, प्राइम मिनिस्टर थे, कौन सा 5-year plan चल रहा था, question उल्ट रहा है, नहीं, inclusive, poor level पे growth होनी चाहिए, creating employment for 80 million, रोजगार पे focus हुआ कि 80 million को तो at least in 5 सालों में, 2002-2007 तक in 5 सालों में jobs मिलने चाहिए, but it was also complete failure, right, अब देखिये, 9-10 हमने पढ़ लिया, 2-2 चीज़े में, इसमें important है, पढ़ने वाली, जादा इन में है, नहीं, ठीक है, environment को sustain करके, बचा के रखना है, ठीक है, अब थोड़ी सी environmental issues होनी लग गए होंगे इस time पे, जिसे कि climate change हो गया, global warming हो गई, greenhouse gases का effect, वो सब चीज़ें, तो इसलिए थोड़ा सोचा गया है, कि हमें environment को भी बचा के रखना है, है ना, next आता है, provide clean drinking water to all by 2009, 2009 तक सब को साफ पानी provide होना चीए, पीने के लिए, ये भी 11th 5th plan में था, अब सोचिए कि इस time किस time की बात होई, 2007 और 12 इस time के आसपस लोगों को साफ पानी भी पीने के लिए नहीं मिलता था, ठीक है, तो क्या हमारे देश की हालत रही होगे, जिसे एक time पे सोने की चडिया कहा जाता था, अंग्र 2010 ये भी आया था, ठीक है, जिसमें क्या था, free and compulsory education to all the children from age 6 to 14 years, वो पढ़ते हैं वो सब कुछ इसमें था, but it was also a complete failure, जैसे मैं आपको पता है, 19, 11, 12 या रहने हैं, failure दी थे, 2007 से 2012 ये इसका time period था, ठीक है, 11 हो गए हमारे, अब हम 12 देखते हैं, अब एक चीज़ यहां पर आपको बताना चाहूंगे, देखिए, अगर आप अपने आप notes बनाना चाहते हैं, आप notes purchase नहीं करना चाहते हैं, तो वो भी आपका options है, काफ़े दा subjects के मैंने handwritten notes की videos complete कर दी है, upload करके, तो आप description box में जाके देख सकते हैं, काफ़े दा मैंने link दी है, पूरी-पूरी playlist के, शुरू से लेकर end तक अगर आप videos देखेंगे, तो believe me, बहुत ज़दा improvement होगी आपकी knowledge में, right, तो यह भी option है, कि आप अपने आप notes बनाएं, तो better option है, कि अपने notes से ऐसा थो नहीं, बहुत रफाइद होता है, आपको पता था है, कौन से चीज कहां लिखी है, अपने style से बनाते हो, हर एक का अलग style होता है, notes बनाने का, है न, कई खुले-खुले notes बनाते है, कई tight बनाते है, कई decorative style में बनाते है, कई एक ही band से बना देते है, तो सबका अपना style होता है, पढ़ने का, right, तो चलिए, जाधा time ना waste करते हो, अब हम पढ़ेंगे 12th 5-year plan के बार में, which is the last 5-year plan, right, theme क्या था इसका, faster, more inclusive and sustainable growth, growth का थोड़ा बढ़ाओ, speed बढ़ाओ, inclusive level पे हो, हर एक इंसान को, जो है, फाइदा मिले है, है न, growth हो, हर एक level की growth हो, आसने, अमीर, अमीर, गरीब, गरीब रह रहा है, है न, to provide electricity supply in all villages, अब सोचिए, इस टाइम पे लगों के पास, बि बिचली घर-घर तक, electricity घर-घर तक, घरे गाओं तक पहुंचानी है, ये भी target था, and it was also a complete failure, याद रखना है, 9th 5-year plan में, पूरी की पूरी गरीबी हटानी थी, 10th में, लोगों को jobs देनी थी, 11th, सीर अंगराजन ने prepare किया था, environment को sustain करना था, साफ पानी लोगों तक पहुं National Institute for Transforming India, बट जो भी है, वो हम बाद में discuss करेंगे, पहले में Planning Commission, National Development Council, ये सब कुछ discuss करना पड़ेगा, right, so, आज के वीडियो हो गई है, हमारी complete, मैंने कोशिश की है, कि अच्छे से अच्छा content आपको provide करवा पाऊं, अब आप ही मुझे बताएंगे comment section में, कि आपको कैसी ल single video में 12 जहरती तो 2 थीन घंटे की oplाती है, हमारी की 2-3 हो जाती हैं तो कम से कम 11 होन चीज सही नी थी, इसल first job नए को छोटी few videos बनाएं, की about pile that, you can dobie planning houseWh no surprise खराब हो गया है पढ़ने वालों का भी दिमाग खराब हो गया है competition तरह बढ़ गया आप जो मरजी पढ़ लो काम है ठीक है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही आपने मुझे comment section में जरूर बताना है आपको वीडियो कैसी लगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तब आपको बहुत अच्छे से बता है क्या करना है जल्दी से कर दीजी चैनल को subscribe bell icon को किजीए press so that मैं जैसे को वीडियो upload करूँ सबसे पहरे नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे right so आज की वीडियो के इतना ही नेक्स वीडियो में भी हम जानेंगे economic planning क्या होती है planning के types क्या होते है right so that's it guys and see you soon